एप्रिल बन 1935 को रिजर्व बैंक ओफ इंडिया को एस्टेब्लिश किया गया था उसके ठीक तीन साल बाद जन्वरी 1938 को आर्बिया के द्वारा इंडिया का सबसे पहला पेपर नोट प्रिंट किया गया जिसकी वेल्यू पांच रुपए थी और उस टाइम पे उस नोट के उपर युनाइटिट किंग्डम के राजा जोर्ज सिक्स की फोटो हुआ करती थी और इनका पूरा नाम अलबर्ट फ्रेडरिक आर्थर जोर्ज था और 1938 में 5 रुपए का नोट को प्रिंट करने के बाद RBI ने उसी साल 10 रुपए के 100 रुपए के और 1000 रुपए के नोटों को भी प्रिंट करना शुरू कर दिया यहां तक कि उस टाइम पे 10,000 रुपए का भी एक नोट प्रिंट किया गया था लेकिन उसे कुछ सालों बाद हटा दिया गया तो अगर आपको यह फैक्ट अच्छा लगा होते हैं वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इसी तरह के अन्नोन और इंट्रस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं